नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आपको पता होना चाहिए basic internet टर्मिनोलॉजी के बारे में अगर आप नहीं जानते हैं तो internet का विस्तार रूप आप बहुत अच्छे से नहीं जान पाएंगे, क्योंकि कहीं ना कहीं आपको वो कमी बहुत अच्छे से आगे प्रॉब्लम क्रिएट करेगी। तो देखिए, बेसिक टर्मिनोलॉजी में जैसे आपका HTTP का क्या रोल होता है, आप इसको क्यों इस्तेमाल किए जाते हैं, आपका Uploading क्या होता है, Downloading क्या होता है, FTP का क्या रोल होता है हमारे website में, या मैं FTP का क्यों इस्तेमाल करता हूँ। आपको पता होना चाहिए कि Bookmark का क्या रोल होता है, उसमें ASCII वैल्यू किस तरीके से हम इस्तेमाल करते हैं, या ASCII वैल्यू होता क्या है, ठीक है, लिंकिंग से क्या समझते हो आप, या Home page होता क्या है, ठीक है, Node क्या होता है, होस्टिंग क्या होता है, Workstation क्या होता है और Bandwidth क्या होता है। ये सारे टर्मिनोलॉजी के बारे में मैं डिटेल में बात करूंगा। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा जिससे आपको किसी भी प्रकार की समस्या ना हो। समय ना गंवाते हुए आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आशीष, आज मैं आपको बताऊंगा ये बेसिक टर्मिनोलॉजी के बारे में। सबसे पहला यहाँ पे देखिए टर्मिनोलॉजी आपका है HTTP. HTTP के बारे में आपको ये पता होना चाहिए, हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल होता है, जो कि एक जगह से दूसरी जगह कम्युनिकेट करने के लिए यहाँ पे इस्तेमाल किया जाता है। आपको ये पता होना चाहिए कि जब भी कोई website बनती है तो मुझे क्या वो डेटा कहाँ से आता है, सर्वर पर से आता है, या कह सकते हो एक जगह से दूसरी जगह अगर डेटा को मैं ट्रांसफ़र कर रहा हूँ तो वहाँ पर मुझे HTTP की आवश्यकता पड़ेगी। इसका पूरा नाम आपको पता है कि देखिए hyper text transfer protocol means text के ज़रिए आप क्या कोई भी डेटा को एक जगह से दूसरी जगह क्या करेंगे, ट्रांसफ़र करेंगे, जो कि लिंकिंग की मदद से करेंगे। अब ये क्या एक रूल है, एक रेगुलेशन है, जैसे कि आप देखेंगे हर एक website के जस्ट आगे आपके लगा होता है, क्योंकि ये यहाँ पे आपको कनेक्ट करता है उस website से जिसके माध्यम से आप डेटा क्या करना चाहते हो, एक्सेस करना चाहते हो। मीन्स एक मोड है, एक माध्यम है जो कि आप कोई भी डेटा को कनेक्टिविटी प्रदान करता है, ये HTTP. या यूँ कह सकते हो जब भी मुझे internet या कह सकते हो सर्वर से डेटा को एक्सेस करना हो तो मैं HTTP के मदद से मैं डेटा को कम्युनिकेट कर सकता हूँ, या उससे मैं बातचीत कर सकता हूँ, या वहाँ से डेटा को मैं एक्सेप्ट कर सकता हूँ। अब देखिए वहाँ से डेटा को एक्सेप्ट करना वो कहलाएगा आपका Downloading, और वहाँ से डेटा को वहाँ पे रखना वो कहलाएगा Uploading. मतलब कुछ आप इसको इस तरीके से समझ सकते हो, जब कभी भी डेटा को मैं क्या करता हूँ, अपलोड करता हूँ, मतलब सेंड करता हूँ कहाँ पे, सर्वर पे, वो कहलाएगा आपका Uploading. अब जब भी वहाँ से सर्वर पर से मैं अगर डाउनलोड करता हूँ या मैं सर्वर पर से डेटा को रिसीव करता हूँ, उसी को मैं बोलूँगा Downloading. तो ये आपका बहुत अच्छे से आप जानते होंगे कि Uploading Downloading आप सभी लोग इस्तेमाल भी करते होंगे। पर डे ढेर सारे फाइल या ढेर सारे डॉक्यूमेंट को आप यहाँ से डाउनलोड भी करते हो और अपने ड्राइव पे या अलग-अलग जगह पे शेयर भी करते हो, मीन्स उसको अपलोड करके रखते हो।
अगला देखिए यहाँ पे FTP का क्या रोल होता है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, मीन्स फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। तो FTP एक आपका ऐसा माध्यम होता है जिसके ज़रिए आप सर्वर से डेटा को कहीं भी आप एक्सेस कर सकते हो, अगर वो लैन वायर से कनेक्टेड है तो भी और लैन वायर से कनेक्टेड नहीं है तो भी, मीन्स internet की मदद से भी और बिना internet की मदद से भी आप अपने डेटा को एक्सेस कर सकते हो इस FTP के ज़रिए। तो देखिए यहाँ पे आपको ये बहुत अच्छे से पता होना चाहिए। जैसे देखिए मैं थोड़ा सा इसको फिगर से डिस्क्राइब करने की कोशिश करूँगा। आपको पता होगा कि अगर मैं FTP सर्वर बनाता हूँ, मीन्स एक छोटा सा सर्वर है, अगर मैं लैन वायर से कनेक्ट कर देता हूँ तो आप FTP के ज़रिए उसको एक्सेस कर सकते हो बिना internet का कनेक्शन लिए बगैर, ठीक है। अब देखिए लैन वायर क्या है, एक प्रकार का आपका कनेक्शन खुद ही आप वहाँ पे प्रोवाइड करा रहे हो, जिसकी मदद से आप क्या यहाँ से यहाँ तक डेटा को आप क्या प्रॉपर तरीके से ट्रांसफ़र कर पा रहे हो। इसी FTP के ज़रिए आप एक और चीज़ भी प्रोवाइड कर सकते हो, मीन्स आप internet की मदद से आप उसको ग्लोबल कर सकते हो, जिसके माध्यम से कहीं भी डेटा को आप क्या कर सकते हो, एक्सेस कर सकते हो। मीन्स FTP रहने से आपका दो फायदे होंगे, एक क्या लैन वायर के जरिए मीन्स एक लोकली आप उसको डेटा को एक्सेस कर सकते हो। इन केस अगर लैन वायर है, आपको क्या ग्लोबल करना है तो भी आप उसको internet से कनेक्ट कर दोगे और उसको ग्लोबली कहीं भी आप एक्सेस कर सकते हो। जैसे देखिए इस फिगर में आपको पता चल रहा है कि FTP क्लाइंट ए को भी आप एक्सेस कर सकते हो और क्लाइंट बी में भी आप क्या उस डेटा को एक्सेस कर सकते हो, अगर ये FTP सर्वर से कनेक्टेड होगा तो। अगर लैन वायर से रहेगा तो आप क्या बिना नेट की व्यवस्था से आप इस फाइल को एक्सेस कर सकते हो, अगर नेट अवेलेबल है तो उसको आप ग्लोबली कहीं से भी आप एक्सेस कर सकते हो। मीन्स दोनों फीचर आपको इस FTP में मिलेगा। नेक्स्ट समझिएगा Bookmark. Bookmark एक आपका ऐसा फंक्शन है जिसके मदद से आप वेब पेज को क्या उसके लोकेशन को आप सेव करके रखते हो, जिसकी मदद से आप क्या करोगे फ्यूचर रेफरेंस या जब कभी भी फ्यूचर में आपको उसकी आवश्यकता पड़ेगी आप प्रॉपर तरीके से डायरेक्टली वहाँ से ओपन कर सकते हो। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि ढेर सारे मैं यहाँ पे देखिए Bookmark बनाए हुए, या कोई website अगर मैं यहाँ से ओपन करता हूँ, जैसे मान लीजिए मैं nielit bhu की website में यहाँ पे ओपन करता हूँ। अब देखिए मुझे अगर इसका Bookmark बनाना तो यहाँ पे देखिए मैं टिक करूँगा और ये तुरंत इसका Bookmark बन जाएगा। मीन्स इन फ्यूचर जब कभी भी अगर मुझे इस website पे एक्सेस करना हो तो मैं डायरेक्टली अपने Bookmark पे क्लिक कर दूंगा और डायरेक्टली वो पेज आपका ओपन हो जाएगा। जितने भी Bookmark रहेंगे वो आपके देखिए Bookmark सेक्शन में आपके शो करेंगे। तो इस तरीके से ये बेनिफिट होता है आपके Bookmark का। अगला टॉपिक यहाँ पे ये समझिएगा कि आपका ASCII क्या होता है। ASCII का पूरा नाम होता है American standard code for information interchange, या कहने का मतलब जब कभी भी अगर मुझे सिस्टम क्या समझते हो, सिस्टम आपका मशीन लैंग्वेज समझता है। तो देखिए ASCII का क्या रोल होता है मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन करना चाहूँगा। यहाँ पर आप समझिएगा जो ASCII कोड होगा वो कह सकते हो कि अलग-अलग करेक्टर का अलग-अलग कोड पाया जाता है। अब देखिए कैसे इसको आप यहाँ पे यूज़ करोगे, इसका क्या रोल होता है, बहुत अच्छे से विस्तार से समझिएगा।
आपको ये बहुत अच्छे से पता होगा कोई भी सिस्टम जो आपका समझता है वो किस भाषा में समझता है, मशीन की भाषा में समझता है, मीन्स बाइनरी नंबर की भाषा में वो समझता है, ठीक है। अब जाहिर सी बात है, हम अगर यहाँ से बात करते हैं, आप इंग्लिश में हिंदी में अगर कुछ टाइप करते हैं तो वो क्या आपका मशीन भाषा में कन्वर्ट होता है। कैसे कन्वर्ट होता है, तो जैसे मान लीजिए अगर आप अल्फ़ाबेट लिखते हो ए, तो ये ए जो कन्वर्ट होगा आपको पता होना चाहिए। जैसे यहाँ पे देखिए ASCII का कोड आपका क्या होता है, आप यहाँ पे ASCII कोड जरूर देखिएगा। यहाँ पे लोअर केस में आपका 32 से स्टार्ट होगा और 27 तक जाएगा, और अपर केस में 128 से स्टार्ट होगा, 255 तक ये जाता है। तो आपको ये जान लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जैसे मान लीजिए अगर मैं कीबोर्ड से लिखता हूँ कैपिटल ए, तो सिस्टम जो समझेगा वो क्या 65 का हो, ये देखिए इसका वैल्यू क्या ASCII कोड 65 हो गया, 65 को बाइनरी में कन्वर्ट कर देगा, ठीक है, बाइनरी में कन्वर्ट कर देगा, जिससे आपको ये पता होगा कि ये आपका क्या zero one zero one zero one ऐसे समथिंग कुछ आपका क्या ये वैल्यू आपका कुछ जनरेट करके दे देगा। अब जब ये वैल्यू जनरेट करके दे, देखिए मैं ये कन्वर्ट नहीं कर, मैं रैंडमली बात कर रहा हूँ, यहाँ पे ये बाइनरी में कन्वर्ट हो जाएगा, हालांकि ये एक्चुअल वैल्यू नहीं है, मैं यहाँ पे एज्यूम करके लेके चल रहा हूँ, ठीक है। अब ये नंबर मान लीजिए आपका बाइनरी कुछ ऐसा आ जाता है, तो सिस्टम जो समझेगा वो जीरो वन ऐसे जीरो वन जीरो वन के फॉर्म में ये समझता है। तो ASCII कोड का हमारा यही रोल होता है कि सिस्टम को प्रॉपर तरीके से लैंग्वेज या हमारे आपस के बीच में बातचीत बहुत अच्छे से हो सके। तो आपको ये बहुत अच्छे से पता हो गया होगा कि ASCII कोड जो होता है ये एक मदद मिलता है जिसके माध्यम से हम लैंग्वेज में बातचीत कर सकते हैं सिस्टम की भाषा में, ठीक है। तो यहाँ पे ASCII कोड ये आपका बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल होता है सिस्टम को समझने के लिए, ठीक है। मीन सिस्टम जो समझेगा वो जीरो वन के फॉर्म में समझेगा। जब कभी मैं अगर कुछ टाइप करूँगा तो हमारा अलग-अलग फॉर्म पाया जाता है। अगला टॉपिक यहाँ पे समझिएगा Home page. Home page मतलब कोई भी website का सबसे पहला पेज आपका कहलाएगा Home page. जैसे मान लीजिए अभी मैंने एक website यहाँ पे ओपन किया, इस website का सबसे पहला पेज आया, मान लीजिए आपका सबसे पहला पेज मान लीजिए मैं ये ओपन कर लिया, इसका सबसे पहला पेज आप देखेंगे यही कहलाएगा Home page, इसी को हम बोलेंगे क्या, Home page, ठीक है। अगला देखिएगा, अगला टॉपिक आपको मिलेगा Link या हाइपर Link, ठीक है। जब कभी भी आप कोई website खोलते हैं, एक पेज से देखिए दूसरा पेज क्या है, Link है। जैसे देखिए इस पेज से दूसरा पेज क्या है, Link है, तो जाहिर सी बात है कि क्या एक लिंकिंग या इसको हाइपर Link हम बोलते हैं। इसकी मदद से आप एक पेज से दूसरे पेज पे बहुत आसानी से जंप करके पहुंच सकते हो और आपको इजी वे में वो पेज आसानी से खुल जाएगा। अगला टॉपिक यहाँ पे समझिएगा Node. Node क्या है, एक सिस्टम की हम बात कर रहे हैं, एक डिवाइस की बात कर रहे हैं या एक कंप्यूटर की बात करेंगे, वो कहलाएगा Node. जब कभी भी अगर सिस्टम एक दूसरे से कनेक्टेड होगा तो उसको हम Node का नाम देंगे। मान लीजिए एक कनेक्टिविटी का नाम देंगे, जैसे Node में आपका आ जाएगा पर्सनल कंप्यूटर या पीडीए बोल सकते हो, या सेलफोन आ जाएगा, या अलग-अलग जितने भी आपके इलेक्ट्रॉनिक अपीयरेंस हैं वो सारे आपके क्या है, Node कहलाते हैं। जैसे आपके प्रिंटर हो जाएंगे, ठीक है, लैपटॉप हो जाएगा, डेस्कटॉप हो जाएगा, मोबाइल फ़ोन हो जाएगा, अलग-अलग जो आपका ये पाया जाएगा, ये सब कुछ आपका क्या Node कहलाएगा, ठीक है। अगला चीज़ समझिएगा होस्टिंग।
होस्टिंग का मतलब होता है जब कभी भी अगर मैं डेटा रखना चाहता हूँ या मुझे स्पेस कहाँ पे है या मैं उसको अगर नेटवर्किंग के फॉर्म में कन्वर्ट करना चाहता हूँ तो हमारा जहाँ पे डेटा स्टोर मैं करूँगा वही कहलाएगा होस्टिंग। सिंपल भाषा में आप कह सकते हो कि जब कभी भी मान लीजिए अगर ढेर सारे आपके सिस्टम हैं, एक सिस्टम से कनेक्टिविटी है, वो सिस्टम मेन सिस्टम जो कहलाएगा उसी को मैं होस्टिंग कहूँगा। जैसे देखिए इस फिगर में आप देख पा रहे हैं कि आपका सबसे पहला जो कंप्यूटर है वो क्या मेन कंप्यूटर है। इसी कंप्यूटर से बाकी जितने भी और अलग-अलग टर्मिनल कंप्यूटर वो क्या अटैच्ड हैं। तो आप देख पा रहे हैं इससे ये बेनिफिट मिलेगा कि जब कभी भी किसी को इन्फॉर्मेशन चाहिए वो क्या मेन सिस्टम से क्या करेगा, एक्सेस करेगा। तो कुछ internet भी आपका इसी तरीके से काम करता है कि मैं क्या करूँगा, एक डेटा जहाँ रखा रहेगा हमारे website पर रखा रहेगा, वहाँ से ये अलग-अलग यूज़र क्या करेगा, उसको यूज़ करने में मदद करेगा। तो जहाँ पे वो डेटा रखा रहता है उसी को मैं बोलूँगा होस्टिंग। होस्टिंग एक आपका ऐसा माध्यम है जहाँ पे जैसे आप सिस्टम अगर है, सिस्टम में डेटा कहाँ रखा जाता है, हार्ड डिस्क में, ठीक उसी प्रकार से अगर मैं आपसे कहूँ एक website का डेटा कहाँ रखा जाता है तो वो होस्टिंग पे रखा जाता है या Host किया जाता है, जहाँ से आप उसको आसानी से रखा जाता है, क्लाइंट की मदद से उसको एक्सेस किया जाता है। जैसे इस फिगर में आप देख पा रहे हैं इस मेन सिस्टम से अलग-अलग जो टर्मिनल है वो क्या एक्सेस किया जा रहा है डेटा को या कनेक्टिविटी प्रदान किया गया, जब चाहे वो डेटा को क्या कर सकता है, एक्सेस कर सकता है। अगला टॉपिक समझिएगा Workstation. Workstation कह सकते हो आपका कंप्यूटर ही होता है, लेकिन इसकी परफॉर्मेंस और क्वालिटी बहुत ज़्यादा हाई होती है। या मैं कह सकता हूँ कि जब कभी भी मान लीजिए अगर मुझे सिस्टम की कैपेसिटी अगर मैं बढ़ा दूँ, फॉर एग्जांपल अगर मैं चाहता हूँ उसकी स्पीड बहुत अच्छी हो जाए, कैपेबिलिटी में अच्छी हो जाए, ठीक है, लार्ज स्टोरेज कैपेसिटी हो जाए, ठीक है ना, अब वहाँ पे पावरफुल ज़्यादा हो जाए, मीन्स उसकी सीपीयू की मैं पावर क्या माइक्रो प्रोसेसर का पावर बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर दूँ, तो आप देखेंगे वो सिस्टम हमारा बहुत अच्छे से और फास्ट काम करने लगेगा। तो यही आपका जब फास्ट काम करने लगेगा तो वो सिस्टम जो नॉर्मल सिस्टम था वो क्या हो जाएगा, उसकी पावर जब ज़्यादा बढ़ जाएगा तो उसी को हम बोल देंगे क्या Workstation हो जाएगा, मीन्स वो ढेर सारे सिस्टम को क्या हैंड ओवर कर सकता है, ठीक है। तो यही चीज़ें आपका क्या Workstation जो रहेगा वो कह सकते हो अलग अलग पीसी को कन्वर्ट करने में या उससे कनेक्ट कर सकते हो, जिसके माध्यम से वो पूरी तरीके से आपका मिड रेंज कंप्यूटर बन जाएगा। Workstation को हम मिड रेंज रेंज कंप्यूटर भी बोलते हैं। जैसे इस फिगर में आप देख पा रहे हो कि यहाँ पे अगर Workstation कंप्यूटर है तो ये आपका मेन सिस्टम से अलग-अलग जो छोटे-छोटे हैं उससे कनेक्ट हो सकते हैं और ये अपने इन्फॉर्मेशन को शेयर कर सकते हैं या ढेर सारे इन्फॉर्मेशन को एक्सेप्ट कर सकते हैं, क्योंकि इसकी क्वालिटी बहुत ज़्यादा एडवांस हो जाती है। आप ऐसा इसमें देख पा रहे हैं कि बहुत ज़्यादा क्या सर्वर भी कनेक्टेड है, Workstation भी अलग-अलग यहाँ पे कनेक्ट कर सकते हो। अब बीच की एक कनेक्टिविटी यहाँ पे प्रदान किया गया है, ठीक है, जिसकी मदद से आप ढेर सारे इन्फॉर्मेशन को एक जगह से दूसरी जगह आप शेयर कर सकते हो, ठीक है। अब देखिए शेयर करना जब जब मान लीजिए आपको एक इन्फॉर्मेशन यहाँ से एक पीसी से दूसरे पीसी तक अगर लेके जाना है, कितने अमाउंट में डेटा लेके जाते हो और किस तरीके से डेटा लेके जाते हो, ठीक है। अगर ज़्यादा अमाउंट में या कितना अमाउंट में जाता है उसी को मैं बोलूँगा Bandwidth, ठीक है। अब जाहिर सी बात है कि आपके एक Workstation से दूसरे Workstation तक अगर जाएगा या अलग पीसी तक जाएगा, अगर उसकी क्वालिटी या परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा अच्छा होगा तो जाहिर सी बात है उसकी स्पीड बहुत ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करके देगी। तो वही प्रोसेस आपका रहेगा। जब कभी मान लीजिए अगर मैं डेटा को ट्रांसफ़र कर रहा हूँ, किस अमाउंट में हमारा डेटा जा रहा है पर सेकेंड, वही हमारा कहलाता है Bandwidth. आपको ये बहुत अच्छे से पता होगा, जब कभी मान लीजिए अगर मैं internet यहाँ पे चलाता हूँ, हमारे हॉटस्पॉट से ढेर सारे लोग अगर कनेक्ट हो जाते हैं तो हमारी स्पीड क्या हो जाती है, बहुत ज़्यादा स्लो हो जाती है। कुछ आप ऐसे इस फिगर में समझ सकते हैं कि आपको क्या-क्या और कैसा रिस्पॉन्सिबिलिटी मिलेगी। मान लीजिए अगर ये एडमिन है, एडमिन आपका क्या दो अलग-अलग में क्या internet क्या डिवाइड कर दिया, तो इसको क्या मिलेगा, फर्स्टली हाई स्पीड मिलेगा। अब यहाँ से अगर ये चला जाएगा क्या internet में, देखिए यहाँ पर अगर दो कनेक्टिविटी अलग बढ़ जाती है गेस्ट वन और गेस्ट टू में, तो यहाँ पे देखिए लो Bandwidth हो गया, मतलब इसकी स्पीड क्या हो गई, बढ़ गई। लेकिन अगर यही सेम चीज़ आपका देखा अगर स्टाफ पे चला गया तो एक तरीके से आपका क्या नॉर्मल Bandwidth कहलाएगा। मीन्स जितनी ज़्यादा अगर कनेक्टिविटी आप दे रहे हो, प्रदान कर रहे हो, तो आपकी स्पीड क्या हो जाएगी, बहुत ज़्यादा कम हो जाएगी। कम हो जाएगी तो जाहिर सी बात जब कम हो जाएगी तो आपके डेटा को एक जगह से दूसरी जगह जब ट्रांसफ़र कर रहा है तो उसकी स्पीड क्या बहुत स्लो हो जाएगी। तो इसी को मैं बोलूँगा Bandwidth, ठीक है। डेटा को ले जाने के प्रोसेस में एक समय में एक अमाउंट में कितने डेटा आप लेके जा रहे हो, इसी प्रोसेस को मैं बोलूँगा Bandwidth. उम्मीद करते हैं कि आपको ये सारे इन्फॉर्मेशन बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको समझ में आया है बहुत अच्छे से तो आप दो काम जरूर करिएगा, जिसके माध्यम से कुछ मुझे भी बेनिफिट मिले और लोग जो यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट या पढ़ना चाहते हैं या बहुत ज़्यादा पैसा दे के पढ़ते हैं उनके लिए ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट हो सके। क्योंकि ये मैं वीडियो जो प्रोवाइड कर रहा हूँ वो फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर रहा हूँ, जिसके माध्यम से आप अगर ये पढ़ते हो तो आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा, क्योंकि आपको यहाँ पे पैसे कोई देने नहीं है, आपको मैं बेहतर शिक्षा यहाँ पे प्रदान करने की कोशिश कर रहा हूँ। इसी तरीके से वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।